Hello everyone, it's Sapiens. आज के इस वीडियो में हम DBT 2023 के रिज़ल्ट के अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। स्कोर कार्ड आपका रिलीज हो चुका है और अभी आप रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं। तो हम देख लेते हैं कि पिछले कुछ सालों में स्कोर कार्ड के कितने दिन बाद में रिज़ल्ट आया है। हम बात करें 2021 की, तो स्कोर कार्ड आपका रिलीज हो गया था 28 अगस्त को और उसके कुछ दिन बाद में 7 सितंबर को आपका रिज़ल्ट भी आ गया था। अगर 2022 की बात की जाए तो 25 मई को स्कोर कार्ड आ गया था और उसके कुछ दिन बाद 2 जून को रिज़ल्ट भी आ गया। तो इसी तरह हम 2023 की भी अगर बात करें तो स्कोर कार्ड आपका 9 तारीख को रिलीज हो चुका है और रिज़ल्ट की अगर बात करें तो रिज़ल्ट 15 से लेकर 20 जून मैक्सिमम उसके बीच में आ जाएगा। और इसका रिज़ल्ट जो है लिस्ट के फॉर्म में आता है, जिसमें सारे कैंडिडेट्स के नाम लिखे होते हैं जो कैटेगरी वन में आया या कैटेगरी टू में आया है। तो I hope कि ये लिस्ट जो है कैटेगरी वन और टू की पंद्रह से बीस जून के बीच में रिलीज़ हो जाएगी।